अस्सलाम वालेकुम, this is Aleem from Skills Academy. आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे Core Web Vitals के बारे में। Core Web Vitals set of factors हैं जिन्हें Google यूज़ करता है किसी भी website या किसी वेब पेज का user experience चेक करने के लिए। तो ये बेसिकली फोर होते हैं। First contentful paint F C P, first input delay F I D, largest contentful paint L C P और Cumulative Layout Shift. तो बेसिकली आप इनको दो जगह पे चेक कर सकते हैं। पहले नंबर पे सर्च कंसोल, सर्च कंसोल में इस तरीके का इंटरफेस होता है और दूसरे नंबर पे Google पेज स्पीड। तो सबसे पहला फैक्टर जो है फर्स्ट Contentful Paint. तो फर्स्ट Contentful Paint बेसिकली ये चीज़ होती है कि ब्राउज़र कितना टाइम लेता है कंटेंट का पहला हिस्सा रेंडर करने में, मतलब कि उसको कंपाइल करके यूज़र को दिखाने में। तो जो Google रिकमेंड करता है गुड एक्सपीरियंस के लिए आपका जो FID है वो लेस देन हंड्रेड milliseconds हो। तो एग्जाम्पल के तौर पे आप देख सकते हैं कि ये जब कोई चीज़ सर्च की जाती है तो ये पेज लोड होता है, उसके बाद एलिमेंट लोड होते हैं। तो ये जो पहला हिस्सा होता है इसको लोड होने में जितना टाइम लगता है उसे FCP कहते हैं। उसके बाद लार्जेस्ट Contentful Paint, इसका मतलब ये है कि जो सबसे बड़ा हिस्सा है उसको लोड होने में कितना ज़्यादा टाइम लगता है। जो Google रिकमेंड करता है वो ये कि आप अंडर टू सेकंड्स हो, और जो मीडियम लेवल है वो है अंडर फोर सेकंड, और जो पुअर लेवल है वो अंडर या मोर देन सिक्स सेकंड। उसके बाद फर्स्ट Input Delay, तो फर्स्ट Input Delay बेसिकली इस चीज़ को कहते हैं कि यूज़र को पहली दफ़ा इंटरेक्ट करने में कितना ज़्यादा टाइम लगता है। मतलब ये कि जो मेन्यू होता है या साइट नेविगेशन के लिंक्स होते हैं या कोई फील्ड्स होती हैं जैसे ईमेल की फील्ड और उसके अलावा जो दूसरे चीज़ें हैं जिनके ऊपर हम क्लिक कर सकते हैं, तो कितना ज़्यादा टाइम लगता है कि हम उनके ऊपर क्लिक कर पाएँ। मतलब जब पेज शुरू में ओपन होता है तो वो चीज़ें लोड हो रही होती हैं और नॉन interactive होता है। तो उसके बाद जो गुड है वो हंड्रेड मिली सेकेंड है और जो नीड इंप्रूवमेंट है वो थ्री हंड्रेड मिली सेकेंड है और जो पुअर है वो मोर देन फाइव हंड्रेड सेकेंड है। उसके बाद Cumulative Layout Shift, बेसिकली इसका मतलब ये है कि जो पेज लोड होता है वो कितना ज़्यादा स्टेबल तरीके से लोड होता है। अगर आप आपने ज़्यादा देखा होगा कि कुछ पेज लोड करते वक्त तो वो चीज़ें ऊपर नीचे होती हैं, मतलब इमेज लोड होती है तो वो पेज नीचे चला जाता है। तो बेसिकली ये यही चीज़ होती है, इसको फिक्स करने के लिए हाइट और विड्थ डिफाइन करनी पड़ती है। अगर हाइट और विड्थ डिफाइन की हो तो फिर ये सही तरीके से लोड हो जाती है। उसके बाद जो गुड है वो ज़ीरो पॉइंट वन और जो नीड इम्प्रूवमेंट है वो ज़ीरो पॉइंट टू और उसके बाद जो पुअर है वो ज़ीरो पॉइंट थ्री से ज़्यादा जो है। तो इसी के साथ ही Core Web Vitals का एंड। उम्मीद है आपको इसके कंसेप्ट की समझ आ गई होगी। वीडियो देखने के शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।